हेलो गाइस काईस आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप Redmi Note 5 Pro के अंदर या Redmi Note 5 हो या Redmi Note 5 Pro हो उसके अंदर आप contact को कैसे export, import कर सकते हैं एक जगह से दूसरी जगह भेज़ सकते हैं और एक जगह से दूसरी जगह मंगवा भी सकते हैं तो यहां पर import आप एक SIM में से दूसरी SIM में कर सकते हैं Gmail ID में कर सकते हैं, phone में कर सकते हैं कहीं पर भी कर सकते हैं अगर आप अपने mobile को format मार रहे हैं तो SIM में कर सकते हैं और अगर SIM आपका अपलिकाल कर फैक रहे हैं तो आप अपने mobile में कर सकते हैं तो basically छोटा सा प्रोसेस आपको यह देखना होगा और आप पर यह करना आजायगा सबसे पहले या तो आप अपने contact में जाए जाए इस प्रोसेस को करने के लिए या फिर जो जाएए आप जाएए अपने डाइलर में डालर में जाने के बाद यहां पर नंबर आ जाएगा आपको दिखते हैं तो इस पर किरिक कर देना होगा जैसे आप किलिक करेंगे यहां पर सबसे पहला आपका import from storage in import from simcard 1 simcard 2 और यहां पर export export to storage import तो यह पर आपको आप डीच हाप अपर share भी कर सकते है शेयर का भी option आपको जो है मिलता है और जैसे कि आपको इंपोर्ट करना है storage में तो आप यहां पर जो अपने सारे contact यहां पर इनको भीज सकते है Gmail ID और आपका local उसके बाद यहां पर 2 का SIM आता है 1 का SIM आता है यहां पर इंपोर्ट कर आता है सिर्फ यहां पर आपको okay करना है बाकि जितने भी आपके contact हो वो चिप में चले जाएंगे या फिर यहां पर आपके SIM में चले जाएंगे तो इस तरीके से आप import export कर सकते हैं और अगर आपको कोई problem आती है यहां पर तो आप comment box में पूछ सकते हैं मैं उसकर reply आपको जुरूर दूँगा और कुछ पूछ ना है तो पूछ भी सकते हैं और अगर वीडियो अच्छी लगे तो गाई से आप लाइक करना लाइक करने के बाद हमारी इस चैनल को subscribe भी कर लीजेगा तो मिलते हैं गाईस अगली वीडियो में तब तक के लिए बाई and take care